जय हिंद दोस्तों, आज दशहरा है, दशहरे की शुभकामनाएं दोस्तों। और मैं बात करूंगा आज AGI आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस और उसके साथ EI एक्सटेंडेड इंश्योरेंस, यानी retirement के समय जो आपको AGI का पैसा मिलता है उसके बाद आप किस प्रकार AGI के हकदार हैं, कौन सा इंश्योरेंस है लाखों का जो आपको किस किस कंडीशन में मिलेगा। यदि आपकी टर्म्स ऑफ कंडीशन पूरी हो जाती तो जो आपका पैसा कटता है वो क्या रिफंडेबल है या नहीं है, है तो किस किस पीरियड का रिफंडेबल है। तो दोस्तों ये वीडियो जो कि एक चार्ट जो वायरल हो रहा है, दो तीन दिन से आ, सभी ने हमसे कहा कि इसके ऊपर आप वीडियो बनाइए, तो बिल्कुल एक एक चीज मैं आपके साथ क्लियर करूंगा, प्लीज मेरे साथ बने रहना। यानी जो भी रिटायर्डीज हैं अस्सी के बाद के, अब भगवान उन्हें लंबी उम्र दे, उन सब के साथ बताऊंगा कि आपका कितना पैसा कटा था, आपकी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट कितनी थी, कितने उम्र तक थी, कितनी सर्विस तक थी, कितने का इंश्योरेंस था, बीच में बैड हैपनिंग होती है तो वो लोग उस पैसे को, यानी लाख रुपए हैं, पांच लाख हैं, दस लाख हैं, उसको कैसे लेना है। यदि ठीक ठाक अपना समय निकाल लिया है तो जो आपने पैसा दिया है वो पैसा आपने वापस कैसे लेना है। तो सबसे पहले बोर्ड पे मैंने पूरी चीज बनाई है, आइए बात करते हैं। एक एक चीज मैं आपके सामने क्लियर करना चाहूंगा। सबसे पहले मैं उस चार्ट पे जाना चाहता हूं जो चार्ट वायरल हो रहा है और जिसको आप देख रहे हो, तो मैंने उसका मॉडिफाइड चार्ट भी एक AGI से प्राप्त किया है। ये जो चार्ट है जो वायरल हो रहा है और ये भी एक चार्ट है, ताकि मैंने कंफर्म किया AGI की साइट पे जाके क्या ये सही है नहीं है, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है, तो उसी को मैं बोर्ड पे आपको एक्सप्लेन करूंगा प्लीज। अब मैं बात करूंगा AGI EI यानी AGI extended insurance benefit for veterans, entitlement of extended insurance over cover since inception, यानी कब तक ये कवर होते हैं। तो date of retirement, EI contribution, आपसे EI का पैसा कितना लिया गया था, ये रिफंडेबल है या नहीं है। हाँ है रिफंडेबल। कब कंडीशन में सरकार ने अलग अलग नियम बनाए तो आपको ये पता चल जाएगा कि नहीं मैं रिफंडेबल में आता हूं या नॉन रिफंडेबल में आता हूं। तो कब तक पीरियड आप कवर हो, आप दस साल है, पंद्रह, बीस, छब्बीस, तीस साल तक बढ़ाया तो आप कब तक इसमें कवर हो, किस एज तक कवर हो, फिर कितना इंश्योरेंस है यदि किसी के साथ बैड हैपनिंग हो जाती इस पीरियड में तो वो कितना, और फिर कैसे Claim करेंगे, क्या क्या कंडीशन है। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो जाए तो मैं माफी चाहता हूं दोस्तों। अब मैं बात करूंगा सबसे पहले एक जनवरी इक्यासी से लगा करके इकतीस मार्च नवासी तक के रिटायर हुए हैं आप, एक एक इक्यासी से इकतीस मार्च नवासी में अफसर हैं तो सोलह सौ चालीस रुपए आपसे कटे थे, जेसीयूआर के पांच सौ अस्सी रुपए कटे थे। अब उनका पीरियड ऑफ कवर था दस साल तक, यानी आप दस साल तक आपकी मृत्यु होती है या पैंसठ साल एज तक बीच के अंदर मृत्यु होती है तो आपको पैंसठ हजार अफसर को और तीस हजार JCOs/जवान को मिलेंगे। ये थी कंडीशन। अब जो पैसा आपको दिया था 1640 580, क्या वो रिफंडेबल है? नहीं, नॉट रिफंडेबल है। तो आप समझ गए, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसी तरीके से 1/4/1989 से 31 मार्च 94 तक जो आपसे कंट्रीब्यूशन लिया गया था रिटायरमेंट टाइम में, वो अफसर के लिए 1640, JCOs/जवान के लिए 580। उनके लिए पीरियड कवर था, इंश्योरेंस है, 10 साल तक आप जिंदा रहते हो, 10 साल के बीच में आपको गड़बड़ होती तो 1 लाख रुपए अफसर को, 50,000 रुपए JCOs/जवान को, ये फिर बढ़ा दिए। या 65 साल कोई भी पहले हो जाए, 10 साल सर्विस या 65 साल उम्र कोई भी पहले हो जाएगी तो 10 साल का लगभग है। अब मैं बात करूंगा सीधा सीधा कि 1 अप्रैल 94 से 1 जुलाई 99, यानी जो 5 साल का पीरियड है उसमें अफसर से कंट्रीब्यूशन बढ़ा 6900, JCOs/जवान से कंट्रीब्यूशन बढ़ा 3500। ठीक है, अब ये नॉट रिफंडेबल है, ये पैसा ये आपको वापस नहीं होगा, किसका होगा वो आगे बताऊंगा। अब इसमें कंडीशन दी अप टू 20 इयर्स और 70 70 साल, रिटायरमेंट के 20 साल तक आपके साथ कुछ हादसा होता है तो आपको 2 लाख अफसर को और 1 लाख जवान को मिलेंगे, यानी रिटायरमेंट के 20 साल या 70 साल एज जो पहले हो जाए, 6900 की जगह आपको 2 लाख, ये तो आप बीच में आपकी मौत होती है, और 3500 जिसको दिया उसको 1 लाख मिलेंगे। तो ये इसकी टर्म्स ऑफ कंडीशन है। पैसा जो आपके से कटा है वो रिफंडेबल नहीं है। फिर मैं बात करता हूं 2 जुलाई 99 से 31 दिसंबर 2004 तक, फिर इन्होंने बढ़ाया अफसर के लिए 15,300, जवान के लिए 6800, 6800। ये भी नॉट रिफंडेबल है, मतलब एक बार चला गया सरकार के खाते में। अब इसकी कवरेज कब तक है? 20 साल तक, रिटायरमेंट के 20 साल तक आपके साथ कुछ बैड हैपनिंग होती या 72 साल एज तक, तो आपको 3 लाख रुपए मिलेंगे अफसर को, 1.5 लाख मिलेंगे जवान को। आप समझ सकते हो 20 साल और 72 साल ये जो भी पहले होता है। तो ये था पीरियड 2 जुलाई 99 से 31 दिसंबर 2004 तक का। अब इसके आगे का पीरियड फिर पॉलिसी चेंज होती रहती, इसलिए कि 1 जनवरी 2005 से 26 जून 2009 के लिए कंट्रीब्यूशन हो गया अफसर का 31,300, जेसीओ का 15,500, ये भी नॉट रिफंडेबल है, ये कट गया नहीं आएगा। अब इसका फिर बढ़ा दिया 26 साल बढ़ा दी, यानी रिटायरमेंट के 26 साल तक आपको इंश्योरेंस कवर में रहोगे। 75 साल एज which ever occur earlier, यानी जो भी पहले होता है। पैसा यदि मृत्यु होती तो 4 लाख अफसर के लिए, 2 लाख JCOs/जवान के लिए। आप समझ गए, 2 लाख JCOs/जवान के लिए। आगे बढ़ते हैं, 30 जून 2009 से 30 जुलाई 2010 में अफसर का कंट्रीब्यूशन 42,660 और JCOs/जवान का बयालीस बाईस हजार दो सौ।
कवरेज दे दिया 26 और 75 साल, लेकिन यहां पैसा बढ़ा दिया अफसर के लिए 6 लाख और जवान के लिए 3 लाख रुपए। अब और आगे बढ़ते हैं और ये आपके लिए नॉट रिफंडेबल है, बिल्कुल जी, ये नॉट, ये भी नॉट रिफंडेबल है। पैसा जो कटा है ये बयालीस हजार बाईस हजार वापस नहीं होंगे। हाँ, अब आ जाते हैं, अब 31 जुलाई 2010 से 31 दिसंबर 2013 में अफसर का कंट्रीब्यूशन बढ़ के इक्यावन हजार नौ सौ, जेसीओ जवान का पच्चीस हजार नौ सौ और यस ये रिफंडेबल हैं। अभी ये लोग जिंदा हैं, अभी ये लोग ध्यान रखें, सब लोग इस वीडियो को रखें, ये भी पेपर रखें अपनी फाइल में लगा के। इस पीरियड के जो रिटायरीज हैं, यानी 31 जुलाई 2010 और 30 दिसंबर 2013 के जो भी रिटायरीज हैं, यदि उनकी मौत, उनका कवरेज है 26 साल तक वो जिंदा हैं, जिंदा के बाद उनको वापस पैसे मिल जाएंगे पच्चीस हजार नौ सौ। यदि बीच में उन्हें कुछ हो जाता है तो उनको 6 लाख और 3 लाख आ, ये बढ़ गया, 10 लाख और 5 लाख रुपए आपको मिलेंगे। यानी बीच में किस आ, बैड हैपनिंग होती है, बैड हैपनिंग ये नहीं कि आपने दारू पिया ऐसी चीजें, क्या क्या कंडीशन बताऊंगा। 10 लाख अफसर के लिए और 5 लाख जेसीओ जवान के लिए इसमें कवर है। तो ये पैसा आपका रिफंडेबल है जो, जो 2013 में और जिनकी लगभग ये 26 साल तक है, तो 26 आप समझ सकते हो, 26 साल सर्विस 6 3 9, यानी याद रखें कि वो लोग कि 39 2039 तक में ये पैसा आपका वापस मिलेगा, आपको बिल्कुल मिलेगा। और बीच में कुछ गड़बड़ होता है तो 5 लाख जेसीओ जवान के लिए ये मिलेंगे। किसकी प्रक्रिया है वो उसके ऊपर भी प्रकाश डालेंगे। अब मैं बढ़ता हूं इकतीस बार बारह दो हजार तेरह और इकतीस बारह दो हजार चौदह, एक साल का पीरियड में फिर बढ़ाया इन्होंने। बयासी हजार तीन सौ अफसर के लिए, इकतालीस हजार पांच सौ नब्बे जेसीओ जवान के लिए ये पैसा आपका रिफंडेबल है। और कवर इसका 26 साल और 75 साल है और अमाउंट इसका 10 लाख और 5 लाख है। सिर्फ ये बढ़ा है लेकिन ये रिफंडेबल है। फिर 1 जनवरी 2015 से 31 मार्च 2017 में अफसर का कंट्रीब्यूशन एक लाख बाईस हजार दो सौ पचास और जेसीओ जवान का तिरसठ हजार पांच सौ, और ये रिफंडेबल है। आपका पैसा, आप जिंदा रहते हो आपको मिलेगा। आपके नेक्स्ट ऑफ आ, मतलब ये बीच में आप इस पीरियड में यानी 30 साल आप बढ़ा दिया इसका, ये बहुत अच्छा एक इंश्योरेंस है। 30 साल तक आपको इंश्योरेंस कवर है। 30 यानी रिटायरमेंट के 30 साल के अंदर आप बीच में आपके दुर्घटना होती है तो 10 लाख अफसर को और 5 लाख आपके जेसीओ जवान को मिलेंगे। आसपास भी इन सब लोगों को प्लीज बताना, यदि कोई भी क्वेरी है तो आप हमसे बात कर सकते हो। अब मैं बढ़ता हूं 1 अप्रैल 2017 से 31/12/2021 का पीरियड है। यहां पर उन्होंने एक लाख नौ हजार दो सौ बीस अफसर से पचपन हजार दो सौ इक्यानवे जेसीओ जवान के, लेकिन पैसा नॉट रिफंडेबल कर दिया।
पैसा ये वापस नहीं मिलेगा, पता नहीं किस प्रकार की पॉलिसी है, ये लोग बदलते रहते हैं। यहाँ पैसा आपको वापस मिल रहा है, यहाँ नहीं मिल रहा है। यहाँ उन्होंने 30 साल और 80 साल का कवरेज बढ़ा दिया है। 30 साल और 80 साल का कवरेज बढ़ा करके पैसा आपका 10 लाख और 5 लाख ही है यदि बीच में मृत्यु होती है। अब मैं बात करूंगा 1 जनवरी 2022 से 31 मई 2022 के पीरियड में पैसा घटाया है, कंट्रीब्यूशन 90,000 अफसर से और 40,000 जेसीओ जवान से, और ये रिफंडेबल ये भी नहीं है। अफसर की टर्म्स ऑफ कंडीशन भी कम कर दी, अफसर की 26 साल सर्विस, 80 साल उम्र, जेसीओ जवान की 30 साल सर्विस और 75 साल उम्र, 10 लाख और 5 लाख कर दिया है। लेकिन अब 1 जून 2022 से नई पॉलिसी इन्होंने बनाई है जिसमें 1,60,000 अफसर से वसूल रहे हैं और 40,000 जवान से वसूल रहे हैं, और ये पैसा रिफंडेबल कर दिया है। 22 से अभी तक पॉलिसी में बदलाव नहीं हुआ है। टर्म्स ऑफ कंडीशन 26 साल सर्विस के बाद अफसर 80 साल उम्र तक और जेसीओ जवान retirement के 30 साल तक और 75 है, और पैसा 15 लाख अफसर के लिए और 7.5 लाख जेसीओ जवान के लिए। ये चीज आप समझ गए होंगे। ये चीज, ये चार्ट है, मैं कह रहा हूं प्लीज आप अपने पास रखना। जो भी बुद्धिजीवी हैं जहां पर सैनिक संगठनों से जुड़े हैं, किसी को पता नहीं रहता है। और ये मॉडिफाइड करके हमने एक और चार्ट लिया है, हम दोनों चार्ट आपके पास भेजेंगे ताकि किसी को जानकारी हो और जानकारी के हिसाब से ही सब होता है। अब आपके पास extended army group insurance certificate होता है, जिसको हम Bond बोलते हैं। इस प्रकार का सर्टिफिकेट है, ये मेरा खुद का है। इसमें सीधा सीधा लिखा आता है to be surrounding of the death of insurgent to AGI fund Rautula Rama, इसका पूरा एड्रेस इसमें दिया गया है। डिटेल्स ऑफ इंश्योरेंस वाले के डिटेल्स दिया है, उसका जेसी नंबर, सर्टिफिकेट नंबर, जारी करने की तारीख, जेसीओ पद, रैंक, सेवानिवृत्ति, पीरियड ऑफ EI Cover 1 मार्च 2020 से लगाकर 31/12/2047 तक हमें कवर दिया है। सम यदि कोई चीज़ है बैड हैपनिंग होती तो 5 लाख मिलेगा, और उसका जो आपसे one time non refundable premium, जो आपने पैसा दिया है कंट्रीब्यूशन, उसमें लिखा है वन टाइम नॉन रिफंडेबल दिया है। फिर इसके अंदर आपका पता लिखा है, सर्टिफिकेट है उसमें लिखा है मैं बहुत दुख से सूचित करती हूँ मेरे पति सो एंड सो की मृत्यु इस स्थान इस वजह से हुई है, मैं मृत्यु प्रमाण पत्र भेज रही हूँ, मैं प्रमाणित करती हूँ कि प्रमाण पत्र के अनुसार मैं ही नामनी हूँ, नामनी के हस्ताक्षर। ये सारा उसने एक बड़ा दुख भरा मैसेज भी भरना है और उसके साथ डॉक्यूमेंट भी लगाने। अब मैं बात करता हूँ कि आपके सामने सीधा रख रहा हूँ, इसका एड्रेस है army group insurance fund, AG Bhavan, post bag number 14, Vasant Vihar, signal enclave के सामने, रावतुला मार्ग, नई दिल्ली 110057, ये आपका एड्रेस है। अब किसी के साथ यदि आपने हेल्प करनी है तो इस दावे में बीमा को कैसे Claim करना है। किसी प्रियजन को खोना अविश्वसनीय रूप से कठिन है, पर ऐसे समय में वित्तीय मामलों से निपटना भारी पड़ सकता है। यदि आप सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों के नाम व्यक्ति हैं, नॉमिनी हैं, यानी वो तो चला गया, तो आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस EI बहुत जरूरी वित्तीय सहायता प्रदान करता है। यह चरण दर चरण मार्गदर्शिका आपको आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस फंड के माध्यम से EI बीमा का दावा करने की प्रक्रिया नेविगेट करने में मदद करती है। मतलब ये सारी चीजें आपको मदद करेंगी। आर्मी ग्रुप विस्तारित बीमा की वैधता तथा स्थापित, उन्होंने कहा है इसको यानी शुरू करने से पहले हमारी पूरी डिटेल होती है और उसमें आवश्यक दस्तावेज कौन-कौन से होते हैं। उन्होंने कहा है कि आपके साथ जो ये फॉर्म है जो आपको EI Bond ये आपके पास होना चाहिए। इन्होंने लिखा है व्यक्तिगत आवेदन, यदि किसी के साथ बैड हैपन होता है तो वो एक एप्लीकेशन लिखेगा जिला सैनिक बोर्ड में और सारे डॉक्यूमेंट लगाएगा और वहां से मूल विस्तारित AGI प्रमाण पत्र लगाने के बाद अपने अंगूठा लगाएगा और मृत्यु प्रमाण पत्र लगाएगा, बैंक की पासबुक लगाएगा, पहचान पत्र फोटोकॉपी लगाएगा और जिला सैनिक बोर्ड पर जाएं। सभी दस्तावेज लेके जाओगे, वहां पर आपका रिकॉर्ड चेक किया जाएगा और नीचे काउंटर साइन होंगे। फिर ये AGI को दस्तावेज भेजे जाएंगे। उसके बाद सीधा जब AGI आपके दस्तावेज प्राप्त करता है तो वे आपके दावे की प्रक्रिया बीमा जो शुरू करते हैं और उसमें थोड़ा सा समय लगता है। और ये है निष्कर्ष है कि वित्तीय प्रक्रियाओं को समझने के लिए आपके लिए जानकारी जरूरी है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है, क्योंकि आप तो दुनिया में नहीं रहोगे, नेक्स्ट ऑफ किन को कितना पता होता है यह मालूम है। लेकिन यदि हमें नहीं पता, वाइफ को नहीं पता, तो हमारे पड़ोसी को पता है, किसी के पास ये जानकारी है, किसी के पास ये सर्टिफिकेट है, किसी के पास ये चार्ट है, तो हम एक दूसरे अपने सैनिक भाइयों की मदद कर सकते हैं। दोस्तों मैं कभी नहीं कहता कि आप वीडियो लाइक करो, शेयर करो, बट ऐसे वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जानकारी पहुंचे, जानकारी ही बचाओ। धन्यवाद।